Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
अपने को यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि which of the following does not involve oxygen at anode when the electrolysis is carried out, कि मतलब कि कौन सी कंडीशन किसके साथ इलेक्ट्रोलाइसिस करवाए जाए कि anode पे ऑक्सीजन गैस ना बने, O two is does not involve, ठीक, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट ऑप्शन में अपने को क्या बोला है कि डाइल्यूट H two S O four बोला, तो डाइल्यूट H two S O four में ऑक्सीडेशन के लिए क्या क्या बचा है, H two O, S O four, S O four minus two और एच टू में क्या बचा, एच टू ओ। तो अब अपने को पता है कि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में कि एच टू ओ का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ओ पी ज़्यादा होता है oxidation potential of S O four minus two से, जब पीटी इलेक्ट्रोड यूज किया जाता था। तो यहाँ पे एच टू ओ का ऑक्सीडेशन हो जाएगा तो ओ टू गैस बन जाएगी, तो ये अपना आंसर नहीं होगा। सेकंड ऑप्शन में बोला है कि फ्यूज्ड सोडियम हाइड्रोक्साइड, यानी ये बोला है कि ये NaOH है, फ्यूज्ड है तो ये आयन में है, तो जब OH माइनस आयन का ऑक्सीडेशन होगा तो O2 गैस बनेगी, यहाँ पे O माइनस टू में है तो ऑक्सीडेशन होके O2 बना देगा, तो ये वाला भी गलत है। और उसी तरीके से थर्ड क्वेश्चन में बोला है कि एसिडिक वाटर, तो वाटर का जब ऑक्सीडेशन होता है एच टू ओ का जब ऑक्सीडेशन होता है तो O2 गैस बनती है, ठीक है, ये हमें पता है क्योंकि O2 ऑक्सीजन माइनस टू में है, फिर उसका ऑक्सीडेशन होकर O2 में चला जाएगा, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन में बोला है dilute sulphuric acid, dilute H two S O four तो है लेकिन कॉपर इलेक्ट्रोड का यूज किया जा रहा है, मतलब कि फर्स्ट ऑप्शन की जैसे ही बोला है कि dilute H two S O four तो है लेकिन पीटी इलेक्ट्रोड की जगह क्या है, कॉपर इलेक्ट्रोड। तो अपने को पता है कि पीटी इलेक्ट्रोड तो वहां पे खुद का ऑक्सीडेशन नहीं कर पाता क्योंकि पीटी का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल बहुत ही कम होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे S O four minus two, H two O और कॉपर, ये तीन रह गए ऑक्सीडेशन के लिए, ठीक है। कॉपर भी इन्वॉल्व कैसे हो गया, क्योंकि कॉपर का इलेक्ट्रोड बना हुआ था। तो अब यहाँ पे हमको पता है कि कॉपर का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल इन दोनों से ज़्यादा इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में हम देखेंगे तो हमें पता चलेगा कॉपर का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल इन सबसे ज़्यादा है। तो कॉपर का सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, तो कॉपर का ऑक्सीडेशन हो जाएगा, किस तरीके से होगा, ये होगा, और कॉपर प्लस टू बना लेगा, ठीक है। तो इस कंडीशन में एच टू ओ का ऑक्सीडेशन ना होके कॉपर का होगा तो ओ टू गैस नहीं बनेगी। तो अपना आंसर क्या होगा, डी अपना आंसर होगा, ठीक है, डी अपना आंसर होगा। Thank you.